सुप्रभातम बच्चों, आज हम कक्षा पंचमी में दसवें पाठ दसवें पाठ में जिसका नाम है वस्तु प्रदर्शिनी, इसके अभ्यास प्रश्न करेंगे, यानी इसके प्रश्नोत्तर करेंगे। एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखतु। इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रदर्शनीं किमर्थम् आयोजितवन्तः? प्रदर्शनी किमर्थम यानी किस लिए, आयोजितवन्तः यानी आयोजित की गई, यानी प्रदर्शनी किस लिए आयोजित की गई। तो उत्तर है प्रदर्शनीं वस्तूनां प्रचारं कर्तुम् आयोजितवन्तः। प्रदर्शनी वस्तूनां यानी वस्तुओं के प्रचारम यानी प्रचार के लिए तुमुन् प्रत्यय का प्रयोग हुआ है, कर्तुम तुमुन् प्रत्यय, ठीक है। तो प्रदर्शनी वस्तुओं का प्रचार करने के लिए आयोजित की गई थी, यानी प्रदर्शनी किस लिए लगाई गई थी? वस्तुओं का प्रदर्शन करने के लिए, यानी वस्तुओं को दिखाने के लिए, ताकि ग्राहक उन्हें खरीद सके। दूसरा प्रश्न है, वस्तूनाम् उत्पादकाः किमर्थम् आगच्छन्ति? वस्तूनाम यानी वस्तुओं के, उत्पादक यानी वस्तुओं को बनाने वाले, किमर्थम किस लिए, आगच्छन्ति आए हैं। वस्तुओं को बनाने वाले किस लिए आए हैं? तो वस्तूनाम उत्पादकाः वस्तूनि विक्रेतुं प्रदर्शितुं च अत्र आगच्छन्ति। वस्तुओं को बनाने वाले वस्तुओं को बेचने के लिए और प्रदर्शन करने के लिए यहाँ आए हैं, यानी जो वस्तुएं हैं उन्होंने बनाई है उन्हें दिखा करके उनको बेचेंगे, यानी उनको रखेंगे ताकि ग्राहक उन्हें पसंद करेंगे और खरीदेंगे। तो वस्तुओं को बेचने के लिए और उनका प्रदर्शन करने के लिए यहाँ आए हैं। तीसरा प्रश्न है, जनाः किमर्थम् आगच्छन्ति? लोग किस लिए आते हैं? तो जनाः वस्तूनि क्रेतुम् आगच्छन्ति, वस्तुओं को खरीदने के लिए आते हैं। लोग किस लिए आते हैं वस्तु प्रदर्शनी में? वस्तुएं खरीदने के लिए आते हैं। चौथा प्रश्न है, क्रीड़ा साधनानि किमर्थं सन्ति? क्रीड़ा साधन यानी जो खेलने के साधन हैं, जैसे झूले हैं, मिकी माउस है, ट्रेन है, ये जो बाहर जहाँ भी मेले लगते हैं या वस्तु प्रदर्शनी लगती है वहाँ पर हम देखते हैं बहुत सारे खेलने के साधन लगे होते हैं। तो वो से खेलने के साधन किस लिए हैं? तो उसके पिताजी कहते हैं क्रीड़ा यानी जनानाम आकर्षणं कर्तुं सन्ति, यानी जो लोग हैं वहाँ देखने के लिए आ रहे हैं उनको आकर्षित करने के लिए ये जो खेल के साधन जो है लगाए गए हैं। खेल के साधन लोगों को आकर्षित करने के लिए है। किस लिए है? लोगों को आकर्षित करने के लिए। पांचवा है फलरस शकटानि किमर्थं सन्ति। जो जूस के जो ठेले हैं, शकटानि यानी ठेले किस लिए हैं? यानी जो बाहर जूस के जो भी खाने के ठेले लगे हुए किस लिए हैं? केचन जना पातुम इच्छन्ति, कुछ लोग पीना चाहते हैं यानी जूस और पीना चाहते हैं, अतः इसलिए फल रस शकटानि सन्ति, फल के जो रस के जो है यानी जूस के ठेले लगे हैं। जूस के ठेले किस लिए लगे हैं? कुछ लोग जूस पीना चाहते हैं इसीलिए जूस के ठेले लगे हैं। भिक्षुकेभ्यः के यच्छन्ति, भिक्षुक को किन से मांगते हैं? यानी जो भिखारी है वो किन से मांगते हैं? भिक्षुकेभ्यः ते दातुम इच्छन्ति ते यच्छति, यानी जो देना चाहते हैं, यानी जो भिखारी बाहर बैठे हैं उनको जो कुछ देना चाहते हैं वह उनसे मांगते हैं। सातवां प्रश्न है, आरक्षकाः किमर्थं सन्ति। जो सिपाही है वह किस लिए है? यानी वह लड़का देखता है कि वहाँ पुलिस खड़ी है, सिपाही खड़े हैं, तो वो कहता है ये सिपाही किस लिए है? आरक्षकाः जनान् रक्षितुं सन्ति। आरक्षक यानी सिपाही लोगों की रक्षा के लिए है। जो सिपाही है वह किस लिए है? वह लोगों की रक्षा के लिए है।
प्रश्न संख्या दो देखिए, कोष्टके विद्यमानस्य क्रियापदस्य उचितं पदम् उदाहरणवाक्यानुसारं लिखतु। कोष्टक में विद्यमान यानी दिए गए क्रियापदों को उचित पद के अनुसार उदाहरण में जो दिया गया है उसके अनुसार लिखना है। अब आपके उदाहरण दिया गया है, राघवः क्रीडितुं क्रीडांगणं गच्छति। ये क्रीडितुं जो है वह क्रीडति से बदल के लिखा गया है। इसका मतलब है क्रीड यानी क्रीडति यानी खेलता है। अब जैसे अपन इस जगह को छोड़ करके हिंदी बनाते हैं तो राघव खेलता है, खेल के मैदान में जाता है। ये वाक्य सही नहीं बना, तो यहाँ हमें करना है राघव खेलने के लिए खेल के मैदान में जाता है, यानी खेलता है कि जब हमें लिखना है खेलने के लिए,
तो के लिए लाने के लिए हमें इसमें प्रत्यय जोड़ना है। तो कौन सा प्रत्यय जोड़ेंगे? के लिए अर्थ कौन सा प्रत्यय देता है? के लिए अर्थ जो है वह तुमुन प्रत्यय देता है, यानी तुमुन प्रत्यय जोड़ने पर किसी शब्द का अर्थ के लिए बदल जाता है। यहाँ हमें तुमुन प्रत्यय को जोड़ना जिसमें तुम शेष रहता है, ठीक है, तुमुन में तुम जुड़ता है। तो अब हो गया क्रीडति का क्रीडितुम हो गया, ठीक है। यानी कोष्टक में जो शब्द दिए गए हैं क्रीडति, आनयति, लिखति, पश्यति, गच्छति, शृणोति, पिबति, ये जो शब्द दिए गए हैं कोष्टक में, इन शब्दों को तुमुन प्रत्यय लगा करके बदल करके इन खाली जगहों में लिखना है, ठीक है। तो अब आप इन शब्दों के साथ तुमुन प्रत्यय लगाएंगे तो यह कैसे बनेंगे, ये अभी देखते हैं। तुमुन प्रत्यय में जो है शेष क्या रहता है? तुम, यानी इसमें तुम शेष रहता है, ठीक है। उ और न, ये न और ये उ की मात्रा हट जाती है और शेष रहता है तुम, ठीक है। अब देखो क्रीडति, क्रीडति है आपके शब्द, क्रीडति में आपके इसमें हम तुमुन प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्रीड़ी तुम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्रीड़ी तुम, ठीक है। फिर है आनयति, फिर है आनयति का आने तुम, आनयति का आने तुम। फिर है लिखति, लिखति का हो जाएगा ले खी तुम, लेखितुम, ठीक है। पश्यति यानी देखता है, तो इसका पश्य का हो जाएगा द्रष्टुम, द्रष्टुम हो जाएगा, ठीक है। और गच्छति, गच्छति का गंतुम, गंतुम। फिर है आपके शृणोति, शृणोति का क्या हो जाएगा? आपके शृणोति का श्रोतुम, क्या होगा? श्रोतुम, ठीक है। और पिबती का पातुम, क्या होगा? पातुम, यानी तुमुन प्रत्यय में तुम जुड़ता है और तुमुन प्रत्यय का अर्थ होता है के लिए। क्या अर्थ होता है? के लिए। अब है क्रीड़ी तुम खेलने के लिए, आने तुम लाने के लिए, आने के लिए, ठीक है। आने तुम यानी लाना, लेखी तुम
लिखने के लिए, द्रष्टुम देखने के लिए, गंतुम जाने के लिए, श्रोतुम सुनने के लिए, पातुम पीने के लिए। इस प्रकार ये जो है हमने ये लट लकार के जो क्रियापद है इसको हमने तुमुन् प्रत्यय लगा करके जो है यहाँ पर लिखा है। देखो मूल धातु तो होती है क्रीड, ठीक है, क्रीड यानी खेलना, और इसमें तुमुन् प्रत्यय जोड़ दिया तो हो गया क्रीडितुम। इसमें है और इसी प्रकार जैसे क्रीडती है, मूल धातु क्या है? क्रीड। क्रीडती मूल धातु क्या है? क्रीड है, तो क्रीड में तुमुन् प्रत्यय जोड़ा क्रीडितुम। इसी प्रकार ये जो शब्द है इनमें जो मूल धातु होती है उसमें जो है तुमुन् प्रत्यय जोड़ने पर वो शब्द इस प्रकार बनेंगे। अब इन शब्दों को आपको खाली जगह में भरना है।
अब आज के गृह कार्य में प्रश्न संख्या एक व प्रश्न संख्या दो अपनी कॉपी में करने हैं। प्रश्न संख्या दो जो है ये है खाली जगह में आने वाले शब्द दिए गए हैं, यानी जो कोष्टक में शब्द थे उनमें तुमुन् प्रत्यय लगा करके उनको बदला गया है और ये आपको खाली जगह में भर के पूरा जो है वाक्य कॉपी में करना है। ऐसे नहीं आप इन शब्दों को कर दे, पूरा कॉपी में करना है और खाली जगह के नीचे पेंसिल से अंडरलाइन भी करनी है।